नमस्कार, news 24 देख रहे हैं आप। मैं हूं आशुकेश तिवारी, मेरे साथ है Sukesh Ranjan और आप news 24 का खास कार्यक्रम देख रहे हैं। 24 की रेस बताएंगे सुकेश। आज बात होगी उत्तर प्रदेश राज्यसभा चुनाव को लेके। उत्तर प्रदेश में राज्यसभा की 10 सीटें खाली हैं और उम्मीदवार उतर चुके हैं 11। पहले हुआ था कि बीजेपी 7 उम्मीदवार उतारेगी और सपा 3, लेकिन जैसे जैसे सपा के जो सहयोगी दल है वो उनका साथ छोड़ने लगे, ऐसा बीजेपी को लगा कि उनका साथ उनके सहयोगी दल के विधायक छोड़ रहे हैं, तो उन्होंने अपना 8वां उम्मीदवार संजय सेठ के नाम पे उतार दिया, मतलब संजय सेठ को अपना 8वां उम्मीदवार बता दी, बना के उतार दिया। अब हुआ क्या है कि सपा के पास ना इतनी संख्या है कि वो अपने तीसरे उम्मीदवार को यूं जितवा दे, और ना ही बीजेपी के पास उतनी संख्या है राज्यसभा में विधायकों की विधानसभा में कि वो अपने 8वें उम्मीदवार को यानी संजय सेठ को जिता दे। अब इन सब के बीच ये जो राज्यसभा चुनाव होने वाला है उत्तर प्रदेश में वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो गया है। सर, किसका गणित कैसे लगने वाला है, कौन किसके पक्ष में वोट देने वाला है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है इस बार।
देखिए, राज्यसभा चुनाव से आमतौर पे ऐसा, ऐसी ध्वनि आती है कि ठीक है तो राज्यसभा का चुनाव है, इसका लोकसभा चुनाव से क्या लेना देना है।
हम्म।
लेकिन जिन परिस्थितियों में ये चुनाव हो रहा है उसने उत्तर प्रदेश की politics को बड़ा इंटरेस्टिंगली पॉइज्ड कर दिया है।
जी।
और इसीलिए हम आज फिर चर्चा कर रहे हैं कि सीटें 10, उम्मीदवार 11 और 11वां जैसा आपने कहा कि एक सोची समझी रणनीति के तहत 8वां उम्मीदवार बीजेपी ने उतारा है, तो उसके दिमाग में कुछ है, आ, कुछ ऑपरेशन उन्होंने कर लिया है, कुछ ऑपरेशन वो करना चाहते हैं, लेकिन सिर्फ वही ऑपरेशन करेंगे, कोई दूसरा ऑपरेशन नहीं कर सकता क्या?
हम्म। उतार।
जो उनका पॉलिटिकल एडवर्सरी है, इस केस में समाजवादी पार्टी है, क्या वो भी ऑपरेशन कर रहा है?
हम्म।
क्योंकि उनके पास भी बहुत वो, वो थिन मार्जिन पे खड़े हैं, तो वो भाजपा में सेंध लगाने की कोशिश करेंगे, NDA में सेंध लगाने की कोशिश करेंगे, जिससे एक मैसेज जा सके कि इनके विधायक भी टूट सकते हैं।
हम्म। जी।
तो ये जो कभी भी अनाउंस हो सकता है, मार्च के पहले हफ्ते में कहा जा रहा है कि अनाउंस हो जाएगा चुनाव, उसमें एक ऐसी जीत के साथ जाएंगे जिसकी अपेक्षा नहीं थी, तो मोराल बड़ा हाई होगा।
हम्म।
बीजेपी चाहती है कि उस मोराल को बिल्कुल बिल्कुल विपक्षी को डिमोलिश कर दीजिए, ताकि वो बिल्कुल इस मूड में, इस माहौल में, इस माइंडसेट के साथ चुनाव मैदान में उतरे कि लोकसभा चुनाव मैदान में उतर रहे हैं राज्यसभा में हारने के बाद।
हम्म।
तो इसलिए ये बहुत इंटरेस्टिंग चुनाव है और इसलिए आज इस पे चर्चा करना जरूरी है।
कितने सीटें चाहिए राज्यसभा में जीत के लिए? सैंतीस, सैंतीस वोट।
सैंतीस।
किसकी कितनी संख्या है अगर बोर्ड पे थोड़ा बता दूं तो लोगों को बहुत क्लियर हो जाएगा कि किसकी कितनी संख्या है।
कोई भी देख
बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी है, इनकी संख्या है विधायकों की दो सौ बावन। मैं NDA की बात कर रहा हूं। इनके साथ अपना दल है, अनुप्रिया पटेल की पार्टी, उनके हैं तेरह विधायक। इनके पास निषाद पार्टी है जो इनके साथ मिलकर चुनाव लड़ी थी, उनके हैं छह। दो दल ऐसे जुड़े हैं जो पहले समाजवादी पार्टी के साथ थे विधानसभा के चुनाव में। ये कौन से दल हैं? आर एल डी, इनके नौ, और राजभर की पार्टी, इनके विधायक हैं छह। अब ये संख्या अगर आप जोड़ लें तो तीन दो पांच छह ग्यारह नौ बीस छह छब्बीस सात एक आठ दो सौ छियासी। अगर मैं सही जोड़ पा रहा हूं तो दो सौ छियासी इनकी संख्या होती है। जीत के लिए चाहिए, या पहले समाजवादी पार्टी का बता दूं, समाजवादी पार्टी जो आज की तारीख में इंडिया ब्लॉक है, आप कह सकते हैं इंडिया, चूंकि समाजवादी पार्टी और congress का गठबंधन हो गया है। समाजवादी पार्टी एक सौ आठ, congress दो, इनके पास है एक सौ दस। अब इनके तीन उम्मीदवार हैं, एक सीट के लिए चाहिए सैंतीस, तीन उम्मीदवार मतलब एक सौ ग्यारह वोट, इनके पास है एक सौ दस। टेक्निकली एक वोट कम है समाजवादी पार्टी के पास अपने तीसरे उम्मीदवार को राज्यसभा में भेजने के लिए। और इनके पास कितनी संख्या है? इनको सैंतीस से आठ को अगर आप ये करें तो हो जाता है दो सौ छियानवे। इनके पास दस विधायक कम पड़ रहे हैं अपने आठवें उम्मीदवार संजय सेठ को जिताने के लिए। अब, अब खेल समझिए आशुकेश, खेल यह है कि ये जो समाजवादी पार्टी के, के माफ कीजिएगा आरएलडी के जो नौ विधायक हैं, इन इस नौ में से दो विधायक आरएलडी के ये
जी।
मुस्लिम विधायक हैं,
हम्म।
एक विधायक बाद में मदन भैया जीते, तो इनके तीन विधायक ऐसे हैं आशुकेश जिनके बारे में कहा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी इन पे डोरे डाल रही है, क्योंकि ये सिंबल पे तो लड़े आरएलडी के, लेकिन इनकी प्रॉक्सिमिटी है समाजवादी पार्टी से।
जी।
हालांकि जयंत चौधरी ने दिखाने की कोशिश की है कि सारे विधायक उनके साथ है, विधायक दल की बैठक हुई, दिल्ली से लेकर लखनऊ तक इस पूरे चुनाव को मॉनिटर किया जा रहा है।
जी।
तो तीन विधायक अगर ये तोड़ लेते हैं तो इनकी संख्या 113 हो जाती
111 चाहिए जीत के लिए,
है, 111 चाहिए जीत के लिए। अब इसमें पेच समझिए, थोड़ा फिर से इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। 113, पहले मैं समाजवादी पार्टी का बता दूं, 113 ऐसे आपको दिख रहा है कि इंडिया के पक्ष में 113 है, लेकिन इसमें एक विधायक है रमाकांत यादव, ये जेल में है।
13 है। हम्म।
दूसरे विधायक हैं इरफान सोलंकी, ये भी जेल में है।
ये भी जेल में है।
तो 100, पहले आप 110 की बात करें, क्योंकि ये अभी टूटेंगे नहीं टूटेंगे ये बात की बात है, शायद वो रह जाए।
हम्म। नहीं टूटेंगे, ये बाद की बात है।
कोई भी सत्ता के साथ रहने का एक अपना सुख है, तो सत्ता के साथ रहना चाहते हैं लोग, वो बाद में देखा जाएगा।
जी।
110 में से दो हटा दीजिए तो संख्या हो जाती है 108, मतलब तीन कम पड़ गए।
हम्म। आपको अभी भी 3 चाहिए।
अब राजभर की पार्टी के एक विधायक हैं मुख्तार अंसारी के बेटे, उनका नाम है अब्बास अंसारी। अब्बास अंसारी
जी।
वो बीजेपी के पक्ष में शायद वोट ना करें, लेकिन अब्बास अंसारी भी जेल में है, तो यहां से जो राहत मिल सकती थी, हालांकि ये कोशिश करेंगे ये सब लोग जो जेल में हैं कि हम वोटिंग के लिए एलिजिबल हो जाएं, लेकिन अगर ये जेल में रहते हैं तो जो एक दांव खेला जा सकता था वो भी
बुला पर हम्म। अब नहीं खेल, मतलब मुश्किल पड़ जाएगी उन्हें।
मुश्किल है। तीसरे प्लेयर कौन है जहां समाजवादी पार्टी की नजर है? मैं दो प्लेयर और बता दूं जहां समाजवादी पार्टी की नजर हो सकती है, है एक निषाद पार्टी,
मतलब सारे हम्म। हम्म।
इनके छह एमएलए हैं। कहा जा रहा है कि दो एमएलए उस तरफ जाने का मन बना रहे, लेकिन सम्मान किया गया क्योंकि बीजेपी अध्यक्ष से लेकर प्रदेश के अध्यक्ष yogi adityanath राजभर yogi adityanath के पास पहुंच गए अपने पांच विधायकों के साथ।
सपा के कौन बना हम्म।
उन्होंने फोटो खिंचवाई, ये कहा हम NDA के पक्ष में वोट करेंगे। निषाद साहब को भी बुलाया गया, वो मंत्री है, कि भाई आप भी आइए, सॉलिडारिटी दिखाइए। तो कहा जा रहा है कि नहीं, छह के छह इंटैक्ट, लेकिन समाजवादी पार्टी की नजर इन, इन दो एमएलए पे है जो
इन पे है, कांटेक्ट में है फिलहाल
समाजवादी पार्टी के साथ जा रहे हैं, उनको अपनी तरफ करने की कोशिश हो रही है।
जी।
एक ऐसा दल है जिसपे दोनों पार्टियों की नजर है, वो है राजा भैया की पार्टी।
हाँ,
एक एक वोट इंपॉर्टेंट है।
मैंने सुना कुछ दिन पहले बात भी की थी अखिलेश ने राजा भैया से।
हां, प्रदेश अध्यक्ष गए थे, वहां से उन्होंने akhilesh yadav की बात कराई, उनके अच्छे संबंध रहे हैं, लेकिन इक्वली अच्छे संबंध उनके yogi adityanath से हैं।
हम्म। जी। हम्म।
उनके दो विधायक हैं,
तो अगर
तो अगर वो उस तरफ चले जाते हैं
एक और चाहिए होगा फिर
तो कुछ काम बन सकता है।
हम्म।
अगर वो नहीं जाते हैं, अगर वो दूसरी तरफ चले गए तो मामला गड़बड़ हो सकता है,
हम्म।
क्योंकि बीजेपी को जीत के लिए अभी भी आठ विधायक चाहिए।
विधायक चाहिए,
तो दो मान लीजिए कि उन्होंने, राजा भैया ने मान लीजिए कि समाजवादी पार्टी का साथ नहीं दिया, तो दो इधर से मैनेज किए,
जी। हाँ, दो इधर से आ गए,
अब बाकी छह, तो बीजेपी के लिए समाजवादी पार्टी में तोड़फोड़ करना एकमात्र ऑप्शन ये बचता है कि समाजवादी पार्टी के कुछ विधायकों को तोड़ा जाए।
कहाँ से लाएंगे? सीधे समाजवादी पे अटैक।
हर दिन कुछ न कुछ, कोई ना कोई बैठक हो रही है। एक तरफ कोशिश हो रही है कि अपने विधायकों को बचा के रखिए, तोड़ने चले थे दूसरे का, पता चला कि सेंध लग गया अपने घर में, तो वो सेंध लग ना जाए आपके घर में, इसलिए हर लेवल पे इसकी मॉनिटरिंग की जा रही है।
हम्म।
और जो जहां भी इंतजाम कर सकता है विधायकों का, चाहे वो इंतजाम किसी भी तरीके से हो, वो करने की कोशिश हो रही है।
हम्म। कोशिश
ये पूरा गणित
उत्तर प्रदेश के
राज्यसभा के चुनाव का है। और चूंकि ये गणित 27 तारीख को वो गणित कैसे पैन आउट करता है ये पता लग जाएगा। 26 तारीख को ही कोशिश एक होगी, एक मॉक पोल होगा, भाजपा के तमाम लोगों को उसमें बुलाया गया है, तो अपनी स्ट्रेंथ तो पक्की कर ली जाएगी।
हम्म। बुलाया जाए।
जिस पे नजर है समाजवादी पार्टी की, उनके बारे में भी पता लगेगा 27 को। और जिन समाजवादियों में भाजपा की सेंध लग सकती है
हम्म।
उसके बारे में भी पता लगेगा। राजा भैया किस तरफ जाएंगे, उनकी पार्टी के दो विधायक किस तरफ जाएंगे, ये पता लगेगा।
तो ये पता लग जाए।
बसपा का एक विधायक है,
हम्म।
वो भाजपा की तरफ होगा कि सपा की तरफ होगा, उनका नाम उमाशंकर सिंह है। कहा जा रहा है कि वो एब्सटेन कर जाएंगे, वो किसी को वोट नहीं करेंगे।
मैं
अभी शेरवानी ने, सलीम शेरवानी साहब ने इस्तीफा दे दिया। Pallavi Patel ने यह कह दिया <clears throat> कि रामजी लाल सुमन को तो वोट करेंगे, लेकिन बाकी मैं समर्थन नहीं करती, क्योंकि पीडीए कहने के लिए तो पीडीए है, लेकिन पीडीए का ध्यान नहीं रखा गया। Jaya Bachchan और आलोक रंजन को टिकट क्यों दिया गया है? तो ये जो मरमरिंग है समाजवादी पार्टी में, तो वहां वो 8 वोट
हम्म।
जिसमें 2 राजा भैया के हो गए, तो बाकी वोट 6 कहां से आएंगे?
छह कहां से आएंगे? सर मेरा एक और मतलब आ, सवाल था, अभी जब आप बता रहे थे तो मैं ये सोच रहा था कि मान लीजिए ना आठ मिलते हैं बीजेपी को और ना तीन मिलते हैं सपा को, फिर क्या होगा?
जितनी वोटिंग होगी उसके हिसाब से फिर <clears throat> तय होगा कि हाँ, उसमें वो बहुत टेक्निकल हो जाएगा कि first preference vote, second preference vote किसको मिलता है।
बांट लिया जाएगा। तय कि कौन मेजोरिटी में है।
लेकिन मोटे तौर पे आम लोगों के समझने के लिए जरूरी है कि 37 वोट चाहिए, 3 कैंडिडेट के लिए 111 चाहिए, उनके पास स्ट्रेंथ है 110, 2 है उनके जेल में, तो स्ट्रेंथ हो जाती है 108।
हम्म। एक सौ एक सौ
अगर वो जेल वाले, एक केस में ऐसा हुआ है कि कोर्ट ने ऑर्डर नहीं किया था, तो वर्स्ट केस में अगर हो गया तो उनको चाहिए 3 विधायक।
तो
राजा भैया से बात की है तो 2 विधायक वहां से मैनेज हुए अगर होते हैं।
हम्म।
उन्होंने एश्योरेंस किसी को नहीं दिया, ऐसा बताया जा रहा है। उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी के साथ तो हमेशा ही रहा हूं।
समाजवादी पार्टी भी सभी से टिक में है, मतलब आपने बताया कि चार
समाजवादी पार्टी, मैं कह रहा हूं कि ये चुनाव, इसके नतीजे जो है वो दूर तक असर डालेंगे।
हम्म।
एक विक्टोरियस माइंडसेट के साथ, एक विक्टोरियस अप्रोच के साथ दोनों गठबंधन, चाहे वो, और मूलतः समाजवादी पार्टी और बीजेपी की फाइट है यहां, तो चाहे वो समाजवादी पार्टी हो चाहे वो बीजेपी हो, एक विक्टोरियस माइंड के साथ, एक विनिंग स्ट्रीक के साथ मैदान में उतरना चाहेगी लोकसभा के मैदान में कि यहां हमने मात दे दी है।
हम्म, हम्म। जी,
सत्ता पक्ष का एज हमेशा होता है, सत्ता पक्ष हमेशा ही एज में होता है, क्योंकि उनके पास ऑफर करने के लिए बहुत कुछ होता है।
बहुत कुछ होता है।
और जब मैं बहुत कुछ कह रहा हूं तो जनता समझ रही है कि वो क्या ऑफर कर सकते हैं और क्या ऑफर मान्य होता है माननीयों को।
मतलब बेसिकली आज आपने समझा कि ये राज्यसभा चुनाव क्यों इतना ज्यादा इंटरेस्टिंग हो गया है, खासकर में यूपी में। आप राज्यसभा चुनाव के बारे में सुनते देखते आ रहे होंगे, लेकिन इतना इंटरेस्टिंग फाइट अभी तक शायद ही सुनने को मिला होगा, जो कि अब उत्तर प्रदेश में होने वाला है। देखते हैं कौन किसके साथ होता है, कौन किसके पक्ष में वोट डालता है और वो आठवां या फिर तीसरा किसका चुन के राज्यसभा जाता है।